आज हम शुरू करते हैं सबक नंबर थर्टी, तीस। ये सबक जो है आपका सिक्स क्लास का है, JAAN PEHCHAN BOOK का। इसका नाम क्या है? देखिए इसमें लिखा है कोयल। कोयल किसे कहते हैं? एक बर्ड होती है जिसका नाम क्या है? कोयल। आप जानते हैं, आप लोग ने देखी होगी, पता नहीं नहीं देखी, लेकिन अगर आप कभी गांव गए हैं और ख़ास तौर से आम के बागों में गए हैं तो वहाँ पे आपने उसकी आवाज़ तो ज़रूर सुनी होगी। ठीक है, चलिए इस नज़्म को हम पढ़ना शुरू करते हैं। तो देखते हैं इस नज़्म को पढ़ने में आपको बहुत मज़ा आएगा। इसके अलावा आप लोग इस नज़्म को ज़बानी याद करके अपनी क्लास में सुनाएंगे। ठीक है, चलिए हम लोग पढ़ते हैं, साथ में इसके मीनिंग्स भी समझेंगे और क्वेश्चन आंसर्स को बता के हम वीडियो को फिनिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तेरी रंगत काली काली, तेरी सूरत भोली भाली, उड़ने वाली डाली डाली, बन में शोर मचाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। चलिए अब हमने इसको पढ़ लिया, अब हम इसकी मीनिंग जानते हैं। तेरी रंगत, रंगत किसे कहा जाता है? कलर को। ठीक है, तो कोयल का कलर कैसा होता है? बिल्कुल एग्जैक्टली कौवे की तरह होता है। जैसे आपने कौवा तो देखा होगा हर किसी ने, क्योंकि कोयल जो होती है वो हमेशा छुपी छुपी रहती है, वो इतनी ईजिली किसी के सामने नहीं आती है। ठीक है, तो आप ये समझ लीजिए जैसा कौवा होता है एग्जैक्टली बिल्कुल कोयल भी वैसी ही होती है। बस क्या है, कौवा थोड़ा सा मतलब हेल्थी सा होता है, थोड़ा मोटा मोटा सा, कोयल थोड़ी पतली पतली सी नाजुक सी होती है। ठीक है, अब क्या है, तेरी रंगत काली काली, यानी कोयल का रंग कैसा है? काला काला है, ब्लैक ब्लैक है। तेरी सूरत भोली भाली, यानी उसकी सूरत कैसी है? भोली भाली है। अगर आप कौवे को और कोयल को साथ साथ रखेंगे तो कौवा आपको शक्ल से शैतान दिखेगा और कोयल शक्ल से मासूम दिखेगी। ठीक है, उड़ने वाली डाली डाली, कोयल कहाँ जाएगी? एक डाल से उड़ेगी दूसरे डाल पे बैठ जाएगी, दूसरे से उड़ेगी तीसरे पे बैठ जाएगी। वो आपको ज़मीन में बहुत कम बैठे दिखेगी, वो कभी भी लोगों के सामने इतनी, इतनी ईजिली नहीं आती है। वन में शोर मचाने वाली, वन हिंदी का वर्ड है जिसे हम हिंदी में बोलते हैं वाना वन, वन माने जंगल। ठीक है, तो वन में शोर मचाने वाली कोयल तेरी कूक निराली। कूक किसे कहा जाता है? कोयल जो कू कू ऐसा करती है ना, उसको ही कूक कहते हैं। निराली माने सबसे अलग। चलिए अगला पढ़ते हैं हम लोग। देखिए अगला बंद क्या है आपका, यहाँ लिखा है बाग में तेरी रट कू कू की, देती है एक लुत्फ अजब ही, सुनता है जब कूक को तेरी, खुश होता है बाग का माली, कोयल तेरी कूक निराली। अब देखिए यहाँ ये क्या कहते हैं कि बाग में तेरी, क्योंकि कोयल कहाँ बोलती है? बाग में बोलती है। रट इसलिए कहा गया जब हम किसी एक बात को repeat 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 again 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 करते हैं उसको कहते हैं रट लगाना। जब आप मम्मा से कहते हैं मुझे आइसक्रीम खाना है, मुझे आइसक्रीम खाना है, मुझे आइसक्रीम खाना है, मुझे आइसक्रीम खाना है, मम्मी कहती है ना रट मत लगाया करो किसी बात की, मुझे दिलाना होगी मैं खुद दिला दूंगी, ऐसे बोलती है ना। तो रट माने क्या होता है? जब हम किसी बात को बार बार रिपीट करते हैं। ओके, तो देखिए कूक, कूक उसका साउंड को कहते हैं, जो कू कू करती है उसको हम क्या कहते हैं? कूक कहते हैं। ठीक है, यानी उसकी रट किसकी मिलेगी आपको? कू कू की।
देती है एक लुत्फ़ अजब ही, यानी एक अलग ही मज़ा मिलता है। अगर आप कभी वाकई गए हो गाँव में तो आप जब कोयल की आवाज़ सुनेंगे आपको बहुत सुकून मिलेगा, दिल को बहुत तसल्ली सी मिलती है, ठीक है। सुनता है जब कूक को तेरी, यानी जब कोयल की कूक कान में जाती है किसके, बाग के माली के, तो वो खुश हो जाता है। क्यों हो जाता है खुश? उसका रीज़न ये है कि कोयल बोलती ही उस वक्त है जब पेड़ों में आम लग जाते हैं। जब तक पेड़ों में आम नहीं आते हैं कोयल इतनी ज़ोर से नहीं बोलती है, ठीक है। कोयल तेरी कूक निराली, क्योंकि फिर इसका मतलब ये कि बाग के मालिक को पता चल जाता है अब आम का मौसम आ चुका है, आम निकल आए हैं, इसीलिए देखो कोयल कूकू कूकू करने लगी, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग। ये देखिए, ये आपको कोयल बनी दिख रही है, देखिए बिल्कुल एग्जैक्टली कौए जैसी है, बस थोड़ी सी पतली है, है ना। चलिए आगे देखते हैं अब अगला बंद क्या है आपका, उस बंद को हम लोग देखते हैं। तो यहाँ आपका अब अगला बंद क्या है, देखिए, तुझको आमों से रग़बत है, आम के बागों से उल्फत है, कूकू करने की आदत है, कूक से दिल तड़पाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। अब देखिए क्या बोलते हैं यहाँ पे, यहाँ शायर कह रहे हैं कि तुझको आमों से रग़बत है। किससे रग़बत है? आमों से। रग़बत माने दोस्ती, मोहब्बत, है ना। तुम्हें किससे दोस्ती है? आमों के पेड़ों से दोस्ती है। आम के बागों से उल्फत है। उल्फत माने क्या होता है? मोहब्बत, यानी आम के जो बाग हैं उनसे तुमको क्या है? मोहब्बत है, इसीलिए तो तुम सिर्फ आम के मौसम में ही आती हो। कू कू करने की आदत है, और उसकी लैंग्वेज जो है वो क्या है? कू कू करने की। तो वही कहते हैं कू कू करने की आदत है, कूक से दिल तड़पाने वाली। अब आप पता है, अगर आप गांव जाएंगे और कभी आपने कोयल की कूक सुनी तो वो आपको दिखाई नहीं देगी, लेकिन जब उसकी कूक सुनेंगे ना तो आपका दिल करेगा कि लाओ मैं इसे ढूंढूं, देखूं। तो जब आप इसको देखने ढूंढने निकलेंगे तो आपको ये मिलेगी नहीं। तो इसीलिए कहते हैं कूक से दिल तड़पाने वाली, ये हमेशा घने हुए पेड़ों में अंदर छुप के बैठती है। कोयल तेरी कूक निराली, तो क्या है, कोयल तुम्हारी जो आवाज़ है, जो तुम्हारी साउंड है वो सबसे अलग है। चलिए अगला बंद देख लेते हैं। ये आपका इसका लास्ट बंद है। इसमें क्या लिखते हैं? इसमें लिखते हैं, लड़के तेरी कूक को सुनकर नकल तेरी करते हैं अक्सर, तू गाती है उनसे बेहतर, उनकी कूक में है नकली। ठीक है, कोयल तेरी कूक निराली। अब ये क्या कहना चाह रहे हैं? अब ये कहना चाह रहे हैं कि जब कोयल कू कू करती है, अक्सर हम लोग की आदत होती है, अगर मुर्गी बोलेगी कुकड़ू कू या कोई मुर्गा बोल मतलब कौआ काऊ काऊ करेगा, तो अक्सर हम लोग की आदत होती है कि हम उसको रिपीट करते हैं। एग्जाम मतलब मैंने तो किया है ऐसा, जब भी बिल्ली मियाऊँ बोलती है मैं भी मियाऊँ बोलती हूँ, है ना। तो आपने भी ऐसा कभी ना कभी किया ज़रूर होगा। तो सेम वही कह रहे हैं कि लड़कों की क्या आदत होती है कि जब भी वो कोयल की कू कू सुनते हैं वो ख़ुद भी कू कू बोलते हैं, ठीक। तो वही कह रहे हैं तेरी कूकू सुन के लड़के भी कूकू करने लगते हैं, तेरी नकल उतारते हैं, ठीक है। अक्सर, ज़्यादातर, अक्सर माने क्या होता है ज़्यादातर, हम्म।
तू गाती है उनसे बेहतर। भाई ज़ाहिर सी बात है, जो जिसका काम है वो उसको ही तो साज, मतलब वो आपने थॉट सुना होगा, जिसका काम उसी को साजे, दूसरा करे तो डंका बाजे, वो इस तरह से एक थॉट है ना। तो उसका क्या मतलब है? यही मतलब है कि जिसका जो काम है वो वही कर सकता है। हम्म, अब मम्मी का काम खाना पकाना है तो क्या पापा खाना पका सकते हैं? नहीं पका सकते, ठीक, या पका भी सकते हैं लेकिन उत-, उतना टेस्टी नहीं बनाएंगे जितना मम्मा बनाती हैं। तो इस तरह से यही कह रहे हैं कि कोयल कूकू करती है उसमें असली है, वो बेहतर है, और लड़के जो करते हैं उसमें उनकी नकली, यानी कि उनकी नकल उतारना दिख जाती है। कोयल तेरी कूक निराली। अब क्या कहते हैं, कोयल तेरी जो लैंग्वेज है, जो तेरी बात करने का स्टाइल है, यानी कि कू कू जो बोलने का स्टाइल है, वो क्या है, बहुत अच्छा है, सबसे डिफरेंट है। ठीक, चलिए अब इसके कुछ लफ्ज़ मायने देख लेते हैं। तो देखिए पहले आपको यहाँ लफ्ज़ मायने दिए गए, यहाँ क्या लिखा है, रंगत, रंगत माने रंग, बन, बन माने जंगल, कूक, कूक माने कोयल की आवाज़, निराली माने अनोखी, सबसे अलग, डिफरेंट। उसके बाद देखिए यहाँ क्या लिखा है, लुत्फ, लुत्फ माने क्या होता है, मज़ा, है ना, रग़बत, रग़बत माने शौक़, लगाव, उल्फत, उल्फत माने मोहब्बत, नकली यानी कि नकल, यानी कि जो चीज़ किसी की नकल की गई हो। चलिए अब आपका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा है क्वेश्चन नंबर टू जो है आपका, सोचिए और बताइए। इसका पहला क्वेश्चन है आपका, कोयल को वन में शोर मचाने वाली क्यों कहा गया है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। आंसर देखिए यहाँ से लिखेंगे कि कोयल को वन में शोर मचाने वाली इसलिए कहा गया है क्योंकि वो आम के बागों में कूं कूं करती नज़र आती है। यानी वो बागों में, यानी वन माने क्या होता है, जंगल, वो जंगल में ही शोर मचाती है, इसलिए उसको वन में शोर मचाने वाला कहा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अब आपका यहाँ देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या लिखा है, बाग का माली क्यों खुश होता है। तो आप बताइए कि बाग का माली क्यों खुश होता है। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, बाग का माली कोयल के कूकू करने से खुश होता है। देखिए आप लोग छोटे बच्चे हैं इसलिए मैं आपको इतना बता रही हूँ, वरना क्यों खुश होता है कूकू करने से, उसका क्या फ़ायदा। तो देखिए कोयल जब आम आते हैं ना पेड़ों पे, उसी वक्त कूकू करती है, इसलिए बाग का मालिक खुश होता है कि आम आ गए, देखो कोयल बोलने लगी, इसका मतलब हमारे बाग में आम आ गए। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग ये आंसर लिखेंगे यहाँ से यहाँ तक पूरा। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। का तीसरा क्वेश्चन है सवाल नंबर तीन, कोयल को किस चीज़ से रग़बत है। तो कोयल को किस चीज़ से रग़बत है, किससे मोहब्बत है, चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तीसरे का आंसर यहाँ से लिखेंगे जवाब नंबर तीन करके, कोयल को आम से रग़बत है। ठीक है, किससे रग़बत है, आम से। किसका शौक़ है, किसका लगाव है, आम का। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। चौथा क्वेश्चन है, कोयल की कूक को निराली क्यों कहा गया है। तो अब कोयल की जो कूक है उसको निराली कहने के पीछे क्या रीज़न है, चलिए इसका आंसर हम लोग पढ़ लेते हैं।
आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे। जवाब नंबर चार, कोयल की कूक को निराली इसलिए कहा गया है क्योंकि देखिए ये जो नुक्ता है ना ये हटाया गया है, ठीक है, क्योंकि इसकी कूक में अजब सा लुत्फ़ होता है, यानी इसमें एक अलग मज़ा है। क्यों मज़ा है? देखिए इसको एक तो इसकी आवाज़ बहुत अच्छी होती है, तो जब लोग सुनते हैं तो उनको बहुत सुकून मिलता है, ठीक है। इसके अलावा जब ये कोयल कूक कर कूकू करती है तो उसका मतलब ये होता है कि आम का पेड़ों पे आम आ गए हैं, हुँ? इसलिए बाग का माली भी खुश होता है। और क्योंकि कोयल जब कूँ कूँ करती है तो वो हमें दिखती नहीं है, जैसा कि मैं ऊपर आप लोगों को बता चुकी हूँ, तो इसलिए बच्चे भी उसको ढूंढते हैं, उसकी तलाश करते हैं कि कहाँ बैठी है, किस जगह पे बैठी है। तो इस वजह से कोयल की कूक को निराली कहा गया है। सब उसके पीछे दीवाने हो जाते हैं, उसमें एक अजब सा लुत्फ़ होता है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। कि अब आपका यहाँ सवाल नंबर तीन जो मेन दिया गया उसमें लिखा है नीचे दिए हुए मिसरों को मुकम्मल कीजिए। ये अब आपको मिसरे दिए गए हैं, है ना, नज़्म के ये मिसरे हैं आपके, अब इनको आपको मुकम्मल करना है, मुकम्मल यानी पूरा करना है। तो क्या लिखा है, बाग में तेरी क्या आएगा, रट, रट कुंकू की। अभी मैं आपको एक साथ सारे आंसर दिखाऊंगी, ठीक है। आम के बागों से है, क्या है, रग़बत, ठीक है, नहीं आम के बागों से उल्फत है, ठीक है। उसके बाद क्या है, तेरी सूरत भोली भाली, फिर क्या, बन में शोर मचाने वाली, ठीक। चलिए अब इसके आंसर्स हम लोग सारे एक साथ देख लेते हैं, वन टू थ्री फोर, ऐसे ही मैंने आंसर भी दिए हैं। चलिए आंसर को देखते हैं कि नंबर वन पे क्या आ जाएगा आपका, नंबर वन पे आ जाएगा रट, ठीक है, ये रट जो है ये क्या हो जाएगा आपका नंबर वन। दूसरे वाले खाली जगह पे क्या आ जाएगा, उल्फत, और तीसरे वाले पे क्या आ जाएगा, सूरत, और चौथे वाले पे क्या आ जाएगा, शोर। तो इस तरह से आप चारों खाली जगहों में ये लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। आपका सवाल नंबर चार है, नीचे दिए गए परिंदों के सामने उनकी बोली लिखिए। अब आपको बोली लिखना है कि कौन सा परिंदा किस तरह से बोलता है। तो देखिए ये आपकी मैना है, तो मैना कैसे बोलती है, च्यूं च्यूं करके, है ना। ये आपकी चिड़िया है, सिंपल स्पैरो जिसे हम कहते हैं, ठीक है। तो ये कैसे बोलती है, ची ची करके। इन सब के आंसर भी मैं आपको एक साथ दिखा दूंगी। ये आपका क्या है, कौवा। कौवा कैसे बोलता है, काँव काँव, ठीक। कबूतर, कबूतर कैसे बोलता है, गुटुर गुम। तोता कैसे बोलता है, टे टे। और मुर्गा कैसे बोलता है, कुकड़ू कू। चलिए तो इसके आंसर्स हम लोग देख लेते हैं। ये आपका सारा बुक वर्क है, ठीक है। तो आप ये बुक में ही फिल करेंगे। तो मैना कैसे बोलती है, सबसे पहले मैना थी तो मैना कैसे बोलती है, च्यूं च्यूं। उसके बाद आपकी स्पैरो थी जिसे हम चिड़िया बोलते हैं, वो कैसे बोलती है, ची ची। उसके बाद आपका कौवा था, कौवा कैसे बोलता है, काँव काँव, है ना। उसके बाद आपकी क्या था, कबूतर। कबूतर कैसे बोलता है, गुटुर गुम, ठीक है। उसके बाद तोता, तोता कैसे बोलता है, टे टे, है ना। और उसके बाद आपका लास्ट में क्या था, मुर्गा। मुर्गा कैसे बोलता है, कुकड़ू कू, है ना। ये सॉरी, ये एक और काफ का भी आएगा, काफ काफ कुक फेड़ू कू, ठीक है, कुकड़ू कू। यहाँ पे ये काफ है, लाम नहीं है। तो आप इस तरह से इसको लिख लेंगे। देखिए दोबारा से मैं लिख देती हूँ कुकड़ू कू, तो आप कुकड़ू कू इस तरह से लिखेंगे।
काफ और ये काफ, दोबारा काफ कुक, रे वाड़ो कुकड़ू, फिर काफ और वो कू, कुकड़ू कू। ठीक है तो इस तरह से आप लोग ये सारा कर लेंगे। चलिए अगला देखते हैं। अब देखिए, यह आपका सवाल नंबर पाँच क्या है, खुशखत लिखिए। खुशखत लिखने का मतलब क्या होता है, इसको अच्छी अच्छी राइटिंग में लिखिए, गुड हैंड राइटिंग में, है ना। तो अब आप ये क्या लिखा है, देखिए, रे, नून, गाफ और ते। ठीक है तो क्या हो गया ये रंगत। हम्म? अब अगला क्या है, लाम, फिर इसी तरह से ऐसे करके तोएँ और उसके साथ ऐसे करके फे, तो क्या हो गया लुत्फ। ठीक, उसके बाद क्या है, रे, गैन, फिर बे और उसी के साथ ते, तो क्या हो जाएगा रक़बत। ठीक, उसके बाद क्या है, अलीफ, लाम, फे और ते, तो ये क्या हो जाएगा आपका उल्फत। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट आपका क्या है, नून, काफ, अलीफ, लाम और ये, तो ये क्या हो जाएगा नकली। ठीक है, काफ के ऊपर तशदीद है, तशदीद का मतलब क्या होता है, उस लफ्ज़ को हमें दो बार पढ़ना है, एक बार इस पहले वाले के साथ मिला के और दूसरा बार अकेले। ठीक, तो इस तरह से ये सारे आप लोग अच्छी अच्छी राइटिंग में लिख लेंगे। तो ये चैप्टर हमारा यहाँ फिनिश होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.